अंग्रेजों के समय का बसा शहर, जाहिर तौर पर ये वही शहर है जिसको बोलते हैं Ambala शहर। दरअसल Ambala शहर एक विधानसभा क्षेत्र है और इसके साथ साथ ये दो तरफ से जो है पंजाब की सीमाओं के साथ सटा है और जाहिर तौर पर यहाँ के विधायक भी भारतीय जनता पार्टी से हैं और भारतीय जनता पार्टी की सरकार भी है। दरअसल इन पाँच सालों में क्या तस्वीर बदली है इन इलाकों की और दरअसल लोग क्या समझते हैं, उन्हीं मुद्दे पे जानेंगे, लोगों से समझेंगे कि दरअसल क्या वाकई लगता है कि भारतीय जनता पार्टी ने जो दावा किया, जो नारा दिया कि हमने समान विकास किया और हमने एक समान सबको समझा कि हरियाणा एक, हरियाणवी एक, अगर यही चीज़ें हैं तो लोग भी उनका पुरजोर समर्थन करके जानते हैं। भाई साहब, क्या लगता है कि <coughs> मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने कहा कि हमने हरियाणा एक हरियाणवी एक करके पूरे हर जगह समान विकास किया, Ambala शहर की भी यही स्थिति है?
देखो, पहली बात तो हरियाणा एक हरियाणवी एक सबसे बड़ा विकास क्या किया कि बिजली बोर्ड में जो उन्होंने नब्बे एस डी ओ भर्ती करे, उसमें दो सिर्फ दो हरियाणा के हैं, चालीस गुजरात के हैं, बाकी बाहर से हैं। ये तो उनका है एक हरियाणा एक हरियाणवी। दूसरी बात, अम्बाले में विकास हुआ, बहुत विकास हुआ, सिर्फ एमएलए का हुआ।
अच्छा जी।
मतलब जो आदमी उस टाइम कर्जाई था, आज मेरे ख्याल आधे अम्बाले का मालिक है। और एक बरसात हो जाए तो सारी पोल खुल जाती है, इनका विकास उसमें बह जाता है, तैर होता है।
तैर रहा होता विकास। अच्छा।
मतलब कहने का भाव ये सिर्फ ना बोलते हैं मुंह जुबानी, नौकरियां दे देंगे, उन दी नहीं, मतलब कुछ नहीं करा, एक लिपा पोती करी है बस।
अच्छा, अच्छा, जमा सब सब जमा जीरो है।
जमा जीरो क्या, जितनी टाइलें लगती है दो रुपये के कराते हैं।
अच्छा,
एमएलए साहब के फैक्ट्री अपनी है, कूड़ा उठाने के मामले में जो घपला हुआ सबसे बड़ा घपला यहाँ का अम्बाले का, डोर टू डोर कूड़ा कलेक्शन की थी, उसमें घपला करा।
फैक्ट्री उनकी है।
मतलब हर चीज में घपला है। विधायक साहब वो काम करे जिसमें उसको दस बीस परसेंट पच्चीस परसेंट घर में पैसे आए वापसी, और कुछ नहीं करा।
जन भावना, सेवा भावना होती है दरअसल विधायक के मन में कि कैसे लोगों की सेवा की जाए, कैसे जनता को साथ लिया जाए, लेकिन शायद उसमें भी अगर कमीशन आए तो मुझे लगता है कि ये तो गलत ही होगा, क्योंकि लोगों ने आपको कमीशन लेने के लिए नहीं भेजा था, लोगों ने विकास की बाट देखने के लिए। आपको भी लगता है जी विकास नहीं हुआ आपके इलाके में?
नहीं, विकास नहीं होया जी अम्बाले शहर में तो। अगर विकास हो भी गया जी, आप गाँव में जाकर देखो जी, कोई विकास नहीं होया जी।
अच्छा,
और गांव का कोई भी आदमी इसके पास, लेडीज या आदमी कोई भी आता है जी, तो उसको कहता है मुझे आपकी वोट की लोड़ ही नहीं है, मुझे तो अम्बाले शहर से ही जीतना है जी।
ओहो, अच्छा,
विकास तो गांव में भी होना चाहिए जी, शहर को तो होनी होना जी विकास। ऐसा विधायक पहली बार देखे जो ऐसी बात कहता है, कोठी से बाहर चलो।
बाहर चलो। आपको भी ऐसे लगता है जी कि विधायक साहब को वोट नहीं चाहिए किसी की?
नहीं, मैं विधायक साहब के भी पक्ष में भी नहीं, विपक्ष में भी नहीं, पर जो इन्होंने मुद्दे पब्लिक के साथ किए थे वो ना तो मुलाजमों के साथ खरे उतरे।
अच्छा जी, जी,
जैसे रोडवेज का देखो कितना बड़ा घोटाला हुआ, अभी अभी ताज़ा घोटाला स्ट्रीट लाइट में हुआ, बार बार उसके टेंडर बदले जा रहे हैं। ऐसे घोटाले पहले जो पशु पकड़ने के थे उसमें हुए, कोई पशु पकड़ा नहीं, फिर जी बिल बनते रहे।
अच्छा जी।
हाँ, आपको नगर
लेकिन मैंने सुना था कि बीजेपी का गाय से तो बड़ा प्रेम है, वो कहते हैं कि गाय हमारी माता है और उसको हमने पालना है, ये करना है, और आप कह रहे हो कि इसमें भी घोटाला है।
गाय के बारे देख लो, गाय हमारे सवेरे उठते हैं, हमारे गाय हमारे गेट पे बैठी होती हैं, हम तो उनको एक रोटी भी डाल देते हैं, उनका गोबर भी उठाते हैं, हम धो देते हैं, फिर भी हम उनको दलकारते नहीं। पर इस गवर्नमेंट को बिल्कुल शर्म नहीं रही, उनके सामने ये कूड़ा खा रही हैं, इतना बुरा हाल है, मर जाती है, कोई उठाने नहीं आता। इतना आप देखो कूड़ों को ढेर लग रहे हैं, तो कूड़ों को ढेर में तो पहले सूर फिरा करते थे कभी, अब हमारी गौ माता फिर रही है। ये कितना
जाहिर देखो, गाय प्रेम अगर हो तो दिल से हो, शब्दों से और बयानबाजी से। मुझे लगता है कि गाय के नाम पे तो कम से कम राजनीति नहीं होनी चाहिए। अगर आपने मन में ठाना है कि गऊ हमारी माता है तो कम से कम मुझे लगता है कि माँ के साथ इस प्रकार का अत्याचार शायद ही कोई सहन करे। और जब आप कथनी और करनी दोनों विश्वास रखते हैं तो खाली कथनी नहीं होनी चाहिए, करके भी दिखाना चाहिए। आपको क्या लगता है भाई साहब, क्या इस आपके इलाके की स्थिति है? जो आज का युवा है वो सोचता है कि चप्पा चप्पा भाजपा या सब गोल गोल नजर आ रहा है?
नहीं नहीं, युवा तो बिल्कुल ही नहीं सोचते ये बात। उनको तो रोजगार चाहिए, रोजगार मिला नहीं, बिल्कुल भी रोजगार है नहीं यहाँ।
जी।
इन्होंने यहाँ कैंप लगाया था पीछे से, जो बेरोजगार मेला लगा था उसमें बड़े बहुत ही बंदे ने भाग लिया था यहाँ।
अच्छा,
तो ऐसा कोई रोजगार वाला तो सिस्टम है नहीं यहाँ, ये तो एक चालबाजी किसी सरकार है।
चालबाजी सरकार।
हाँ जी।
देखो, युवाओं को रोजगार चाहिए, क्योंकि रोजगार मिलेगा तो घर चलेगा, परिवार चलेगा। अगर रोजगार ही नहीं होगा तो आदमी क्या करेगा? और फिर पुलिस के जब क्राइम रिकॉर्ड के जो डिटेल्स आती हैं, जब उनकी पूरी डिटेल आती है, उसमें साफ दिखता है कि अपराध की संख्या बढ़ रही है। और कहीं ना कहीं बड़े-बड़े विशेषज्ञों ने कहा है कि अगर अपराध की संख्या बढ़ने के पीछे सबसे जो बड़ा कारण है वो बेरोजगार है। हमारे साथ एक और शख्स है, हम उनसे भी जानते हैं। हरपाल जी नमस्कार।
नमस्कार
हरपाल जी, मैं सुन रहा हूँ कि इस बार जेजेपी की तरफ से आपने दावा ठोक दिया है यहाँ से।
जी। जी बिल्कुल, कोशिश है।
आपको क्यों लगता है कि बीजेपी के कैंडिडेट को आप हरा करके जीत जाओगे?
देखिए, जिस पब्लिक ने जब जनमत दिया था तो तब तो ये अपने आप को नगर सेवक कहते थे, आज वो नगर सेवक नगर सेठ बन चुका है। तो नगर सेठ और नगर सेवक के बीच में जो पाँच साल का समय रहा वो सारा पब्लिक ने तो झेला है। तो पब्लिक क्यों अब सेठ को क्यों, किस लिए वोट देगी? पब्लिक तो खुद परेशान है। जो वायदे इन्होंने किए थे, युवाओं के साथ वायदे किए थे, हमारे युवा अपने आप को ठगा महसूस कर रहे हैं। आज हमारे जो गरीब बीपीएल के परिवार हैं, आप उनके हालात जा करके देखो, उनको खाने में आटा नहीं मिलता। आटा मिलता है, कीड़ों वाला आटा मिलता है। क्यों इतना गंदा आटा दिया जाता है? पहले कणक मिला करती थी, अगर हल्की थोड़ी खराब हुआ करती थी तो उसको वो धोकर संवार कर सुखा कर पिसा लेते थे, कम से कम खाने को अनाज तो सही मिलता था। आज वो कीड़े वाला आटा उसको धो भी नहीं सकते। स्कूलों के हालात देख लो, स्कूलों के अंदर जा कर के मैंने कई बार आवाज़ उठाई, उन स्कूलों के अंदर छतें नहीं है, छतें बाले वाली कड़ियों वाली छतें हैं, वो भी टूटी हुई हैं, उनके अंदर बच्चे बैठे, डर लगता है कब कब ईंट ऊपर से नीचे गिर जाए।
लेकिन मैंने एक चीज देखा है, आपके Ambala में जब घुसो तो बढ़िया सा तीर कमान और पुराना इतिहास हरियाणा का याद दिलाता है कि देखिए हरियाणा एक वीरों की धरती है और एक स्वागत द्वार बना है। मैंने सुना स्वागत द्वार में भी कुछ घोटाला, कुछ घपला है।
स्वागत द्वार के बारे में हम बताते हैं जी, ये जो, जो हमने सुना है कि सात करोड़ रुपए का ये स्वागत द्वार लगाया गया है, जबकि ऐसी जगह पर लगाया गया है यहाँ पर कोई एंट्रेंस नहीं है। एंट्रेंस बनती है जहाँ से Ambala स्टार्ट होता है, शुरू होता है, वहाँ पे लगना चाहिए था। ये तो किसी व्यक्ति विशेष को खुश करने के लिए वहाँ पर लगाया गया। दूसरी बात, अगर देखो हमारे स्कूलों में बच्चों को, जैसे मैंने अभी बताया, पढ़ने के लिए स्कूलों की जो दशा है वो दयनीय है। स्कूलों के अंदर बच्चे बैठने से पानी पीने का प्रबंध नहीं है, हवा का प्रबंध नहीं है, स्कूलों में पानी खड़ा रहता है, अच्छे टीचर्स नहीं है, मतलब बच्चों का इतना बुरा हाल है कि कैसे हमारा जो बच्चे हैं वो कैसे आगे सर्वाइव कर पाएंगे। लेकिन आपने देखा होगा, यही अगर सात करोड़ रुपए जो उन्होंने वहाँ पर लगाए हैं, अगर वो सात करोड़ सात स्कूलों को, जो हाई स्कूल हैं, एक एक करोड़ दिया होता तो सात स्कूलों की कायाकल्प हो जाती। और उन स्कूलों के अंदर आपने देखा कि कितने हजार हजार बच्चे वहाँ पर पढ़ते जिनकी समस्या दूर हो जाती।
मुझे एक बात बताइए, लोकसभा चुनाव में जिस पार्टी से आप दावा ठोकने जा रहे हैं, लोकसभा चुनाव में पॉजिटिव रिजल्ट नहीं आया, विधानसभा में कैसे उम्मीद कर रहे हैं? और आपको लगता नहीं कि मोदी लहर लोकसभा में रही तो विधानसभा से कैसे दूर हो सकती है?
देखो, लोकसभा और विधानसभा में अलग अलग सिस्टम होता है। जो विधानसभा के मुद्दे हैं वो अलग हैं, लोकसभा के अलग होते हैं। विधानसभा में क्या है, लोकल स्थानीय मुद्दे होते हैं, जिस प्रकार से हमारी जो समस्याएं हैं, घर की समस्याएं, गली की, नाली की, स्कूल की समस्याएं हैं, और हमारी जैसे आवारा जानवर हमारे पास यहाँ आते हैं उनकी समस्याएं हैं, और जो लोकल चेहरा है, चेहरे के नाम पे भी वोट डाली जाती है कि क्योंकि देखो लोगों ने विधानसभा के अंदर क्या मोदी जी थोड़े काम करने आएंगे। अगर किसी को कोई प्रॉब्लम होती है, कोई दिक्कत होती है, वो मोदी जी के पास थोड़ा ना जाएंगे। उनको तो लोकल विधायक चाहिए जो वहाँ पर उनका अपना साथी चाहिए, अपना वो ऐसा आदमी चाहिए जो उनके साथ दिन रात उनके साथ लगा रहे, उनके सेवा में लगा रहे, ऐसा आदमी चाहिए उनको। इसलिए मैं नहीं मानता कि मोदी फैक्ट्री इसके विधानसभा के अंदर चलेगा।
तो मतलब आप ये मान रहे हैं कि इस बार आपकी चाबी विधानसभा के जो दरवाजे हैं उनके ताला खोलेगी?
बिल्कुल खोलेगी जी, हमारी चाबी खोलने के लिए बिल्कुल तैयार है और हम पूरे विश्वास के साथ कहते हैं कि लोगों का जो साथ है वो आज हमारे साथ है। जननायक जनता पार्टी की सरकार बनने जा रही है।
तो आपको ऐसा क्यों लगता है कि बीजेपी की, अ, के जो लोग हैं वो हार जाएंगे? क्यों, मतलब समीकरण क्या लगता है? क्योंकि मुख्यमंत्री आए और उन इलाकों में दिखाया उन्होंने कि बहुत भीड़ है, बम्पर लोगों ने स्वागत किया और इतना हुजूम था कि सड़कों पे जगह नहीं मिली। आपको ऐसा क्यों लगता है कि उनको बिल्कुल भी क्लीन स्वीप वाला स्थिति दिखेगी?
देखिए, सबसे बड़ी तो उनकी बात है उनके जुमले। एक तो उनको जुमले लेकर डूबेंगे कि जो जो उन्होंने वायदे किए थे उन वायदों के अंदर वो किसी पे भी खरा नहीं उतरे।
सबसे बड़ी बात करता हूँ युवाओं की। युवा साथी आज अपने आप को ठगा महसूस कर रहे हैं। अभी पीछे मैंने देखा था, मैं लोगों के बीच में जाता हूँ, गांव में, कस्बों में, शहर के अंदर जा करके एक एक व्यक्ति से मैं मिल करके आया। वहाँ पर एक ही समस्या थी युवाओं की कि जी हमें रोजगार नहीं है। जब तक हमारा युवा को रोजगार नहीं मिलेगा तो क्या युवा उसको वोट डालेगा? क्या जब ये कहते थे सत्ता में आने से पहले दो लाख नौकरियां हर साल हम लोगों को देंगे, दो हजार भी नहीं मिली। मैं एक भी गांव, पूरे Ambala शहर के एक भी गांव के एक भी कस्बे के अंदर आप जा करके किसी से पूछिए कि आपके अगर कोई चार लड़के नौकरी पे लगे हों, ये मीडिया में दिखाते हैं, हमारे Ambala का नहीं लगा, कहीं का लगा हम कह नहीं सकते, मेरे Ambala सिटी का एक भी बच्चा वहां पे इनका नौकरी में, अच्छी नौकरी में नहीं लगा, तो क्यों वोट डालेंगे लोग इनको?
ये कारण है।
जी।
तो दरअसल आपने सुना कि हरपाल जी का भी मानना है कि दरअसल जो इलाके में जो लोग हैं, अगर उनके बच्चों को रोजगार नहीं मिलेगा, अगर इसी Ambala शहर की साफ सफाई व्यवस्था पर प्रश्न उठेगा, इसी Ambala के तमाम उन विकास कार्यों को लेकर के लोग सवाल खड़ा करेंगे, सात करोड़ रुपए के धनुष की आवश्यकता नहीं है, तीर धनुष की, वो सात करोड़ रुपए के विकास की आवश्यकता है। तहाँ छोटे छोटे बच्चे पढ़ते हैं जो देश का भविष्य बनने वाले, जो हरियाणा का भविष्य बनने वाले हैं, अगर वो कड़ियों वाले ऐसे घर में बैठेंगे जहाँ कभी भी बारिश आई और वो पूरा का पूरा बैठ जाए, यानी कि उनका जीवन पूरा खतरे में हो, तो मुझे लगता है कि वो सात करोड़ रुपए लगाना बिल्कुल व्यर्थ है। और लोग यही मानते हैं कि ज़रूरत है विकास की पूरी ऐसी बयार बहाने की, ताकि सभी को एहसास हो कि मनोहर सरकार वाकई अपने मनोहर के जरिए जानी जाती है। लेकिन कि Ambala की जनता को लगता है कि इस बार बदलाव की आवश्यकता है, भले ही वो कैसा भी बदलाव हो, लेकिन उनको लगता है कि भारतीय जनता पार्टी के विधायक ने जो कुछ भी करना था वो शायद नहीं किया, इसलिए लोग उनको नापसंद कर रहे हैं। लेकिन भारतीय जनता पार्टी का जो पचहत्तर प्लस का मिशन है, अगर ऐसे ही रहा तो हमें नहीं लगता कि वो उनका सक्सेस हो पाएगा। इस कार्यक्रम में इतना ही, तब तक के लिए नमस्कार।